तो नमस्कार, Sports Hour में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। मैं अभिषेक कुमार और जिस घड़ी का इंतजार तमाम cricket फैंस कर रहे थे कि टीम इंडिया का ऐलान कब होगा। जी हां, कौन सी टीम इंडिया ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन फिलहाल ये जो अभी की जो बड़ी खबर है कि टीम इंडिया का ऐलान हुआ है, वो भी चार-चार टीमों का ऐलान हुआ है, जिसमें माना जा रहा था कि रोहित शर्मा और विराट कोहली का नाम भी आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन क्या इस टीम में उनका नाम आया है या नहीं आया है वो अब आपके सामने स्क्रीन पे आएगा। जी हां, ये जो आपके सामने स्क्रीन पे आप देख रहे हैं टीम इंडिया की चार टीम आपको दिखेगी, India A, India B, India C और इंडिया डी। टीम इंडिया की चार, ये जो चार टीमें हैं duleep trophy के लिए, इन चार टीमों का ऐलान हुआ है और इसमें जो स्क्वाड है आपको टीम इंडिया के तमाम छोटे बड़े खिलाड़ी जो इंटरनेशनल भी खेलते हैं, जो घरेलू भी खेलते हैं, वो आपको दिखेंगे। लेकिन जो सरप्राइज करने वाला जो इसमें आपको नाम है रोहित शर्मा और विराट कोहली का, वो नहीं दिखेगा। जी हां, तो इसका यह मतलब कतई नहीं होता है कि इस टीम में जो है रोहित शर्मा और विराट कोहली जो है duleep trophy नहीं खेलेंगे। अभी इस पे कुछ भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि हो सकता है आगे चलकर बाद में इसमें रोहित शर्मा और विराट कोहली के नाम का भी ऐलान हो जाए। फिलहाल जो टीम का ऐलान हुआ है duleep trophy के लिए, जो आपको सितंबर के महीने में खेला जाना है, इंडिया ए की टीम की तरफ से शुभमन गिल को कप्तान बनाया गया है। वहीं मयंक अग्रवाल, रियान पराग, ध्रुव जुरेल, केएल राहुल, तिलक वर्मा, शिवम दुबे, तनुष कोटियन, कुलदीप यादव, आकाशदीप, प्रसिद्ध कृष्णा, खलील अहमद, आवेश खान, विद्वत कौरप्पा, कुमार कुशाग्र और शाश्वत रावत आपको दिखाई देंगे। वहीं इंडिया बी की टीम में अभिमन्यु ईश्वरन के कंधे पे बड़ी जिम्मेदारी दी गई है, उन्हें कप्तान बनाया गया। उनके साथ इस टीम में आपको यशस्वी जायसवाल, सरफराज खान, ऋषभ पंत, मुशीर खान, नीतीश रेड्डी, वाशिंगटन सुंदर, रविंद्र जडेजा, मोहम्मद सिराज, यश दयाल, मुकेश कुमार, राहुल चहर, आर साई किशोर, मोहित अवस्थी और एन जगदीशन आपको दिखाई देंगे। वहीं इंडिया सी की टीम की बात करें तो इस टीम में ऋतुराज गायकवाड़ को कप्तान बनाया गया है और साई सुदर्शन इनके अलावा है, रजत पाटीदार, अभिषेक पोरेल विकेट कीपर के तौर पर, इसके अलावा सूर्य कुमार यादव, बी इंद्रजीत, ऋतिक शौकीन, मानव सुथार, उमरान मलिक, विशक विजय कुमार, अंशुल कंबोज, हिमांशु चौहान, मयंक मार्कंडे, आर्यन जुएल और संदीप वरियर इस टीम में है। वहीं आखिरी और इंडिया डी की टीम की बात करें तो इस टीम में आपको श्रेयस अय्यर कप्तान, इसके अलावा अथर्व तायडे, यश दुबे, देवदत्त पडिक्कल, ईशान किशन विकेट कीपर के तौर पे और रिकी भुई, सारांश जैन, अक्षर पटेल, अर्शदीप सिंह, आदित्य ठाकरे, हर्षित राणा, तुषार देशपांडे, आकाश सेन गुप्ता, के एस भरत विकेट कीपर और सौरभ कुमार, ये आपको दिखाई देंगे। तो इंडिया duleep trophy के लिए जो है इंडिया की चार team A B C D आपके सामने स्क्रीन पर है और इन चार टीमों में शुभमन गिल, अभिमन्यु ईश्वरन, अभिमन्यु ईश्वरन जो है इंडिया बी की तरफ से कप्तानी करेंगे। इसके अलावा इंडिया सी की तरफ से ऋतुराज गायकवाड़ और श्रेयस अय्यर इंडिया डी की तरफ से आपको कप्तानी करते हुए दिखाई देंगे। रोहित शर्मा, विराट कोहली पे जो अपडेट अब तक की है, हो सकता है इनके नाम का ऐलान आपको बाद में इस टीम में दिखाई दे, क्योंकि चर्चाएं है कि रोहित शर्मा और विराट कोहली duleep trophy खेल सकते हैं। खुद कोच गौतम गंभीर ने इन दोनों से आग्रह किया था, इसलिए फिलहाल जो इस वक्त की जो टीम की घोषणा हुई है, इस वक्त की जो बड़ी खबर है इस टीम की, वो आपके सामने ये टीम है। ये चार टीम पहले जो है जोनल फॉर्मेट में duleep trophy खेला जाता था, लेकिन इस बार सब कुछ बदल दिया गया है। इस बार ये आपको India A, India B, India C और इंडिया डी के तौर पर ये खेला जाएगा। और एक बार फिर से हम आपको बता दें कि इस पे जो है हमारी नजर बनी हुई है। जिस दिन जिस वक्त भी अगर विराट कोहली और रोहित शर्मा के नाम का इसमें इस स्क्वाड में उनका नाम जोड़ा जाता है, अगर घोषणा होता है, तो वो खबर भी आपको सबसे पहले Sports Hour पे ही दिखाई देगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। जय हिंद।